प्रश्न 22 सामान्य अर्थव्यवस्था से है। अभिधारणाओं और आधारभूत सिद्धांतों पर यह प्रश्न आधारित है। बीच बीच में हम उन प्रश्नों को छोड़ते जा रहे हैं जो सीधे या प्रत्यक्ष हैं, जिसमें किसी विश्लेषण या और अधिक चर्चा की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार 20 और 21 प्रश्न को भी हमने छोड़ दिया है। प्रश्न हम 22 पे आते हैं। प्रश्न 22 पूछता है, निवेश एवं बचत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सबसे पहले निवेश और बचत को समझ लेते हैं क्या होता है। निवेश इस प्रकार की वस्तुओं, मुख्यतः पूंजीगत वस्तुओं में किया गया निवेश है जो कि उत्पादन एवं पूंजी निर्माण में सहायक होती हैं, और निवेश के पश्चात ऐसी वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है जो ड्यूरेबल गुड्स होते हैं, लॉन्ग टर्म अर्थात देर तक चलने वाली पूंजीगत वस्तुएँ होती हैं जिनका उपभोग लॉन्ग टर्म में किया जाता है। अर्थात कथन एक गलत हो जाता है, क्योंकि निवेश में ऐसी वस्तुओं की आवश्यकता, ऐसी वस्तुओं के उत्पादन की आवश्यकता पड़ती है जिनका उपभोग लंबे समय के दौरान किया जाता है। कथन एक गलत हो जाता है। कथन दो कहता है कि निवेश वाकई में, निवेश भी सेविंग का एक प्रकार है, किंतु जहाँ पर निवेश करके हम पूंजीगत वस्तुओं के निर्माण के द्वारा पूंजी निर्माण और इस प्रकार कुल उत्पादन को बढ़ावा देते हैं, वहीं बचत में एकदम ऐसा नहीं होता। बचत में हमारा निवेश भी, हमारा बचत क्या हो सकती है? बचत एक ऐसी सेविंग भी हो सकती है जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या बैंक के पास सेविंग्स रहती हैं। इसके अतिरिक्त बचत हम उसको भी बोल दे सकते हैं जिसको कि हम इस प्रकार के निवेश में डाल रहे हैं, ऐसी सेविंग्स जिनको कि हम इस प्रकार के निवेश में चल डाल रहे हैं जो कि दीर्घ काल में जाकर पूंजीगत वस्तुओं के उत्पादन के द्वारा कुल उत्पादन में वृद्धि करती है। तो कथन दो सही है, इन्वेस्टमेंट निवेश जो है वह बचत के समान ही है, किंतु पूर्णतया समान नहीं है, दोनों एक नहीं होते, दोनों का तात्पर्य एक ही नहीं है। कथन दो सही है, एक गलत हो गया। चलिए, जब एक गलत हो गया तो पूछा जा रहा कौन कौन से इनकरेक्ट है। एक गलत हो गया तो अभी हमारा उत्तर नहीं मिल पा रहा है। दो सही हो गया, अब दो के आधार पर हमारा उत्तर मिल सकता है। जब दो सही है तो ए और डी विकल्प खत्म हो जाते हैं, बी और सी में से हमारा कोई सही उत्तर है। अगला देखते हैं। कथन तीन कहता है saving involves spending all of one's, माफ कीजिएगा, हमने इस प्रश्न को अंग्रेजी में पढ़ दिया, हम हिंदी पे आते हैं। कथन तीन कहता है कि बचत में ऐसी अद्यतन वस्तुओं एवं सेवाएँ शामिल होती हैं जो कि किसी उपभोक्ता द्वारा अपनी सकल आय द्वारा सकल आय का व्यय जिन पर किया जाता है। तो यह कथन गलत है, क्योंकि इसमें आपने कीन्स का नाम सुना होगा, समष्टि अर्थशास्त्र में उनका नाम है। कीन्स ने कहा था कि बचत में किसी उपभोक्ता द्वारा अद्यतन सेवाओं एवं वस्तुओं पर कुल व्यय नहीं कर दिया जाता, कुल आय का व्यय नहीं कर दिया जाता है, वरन उस आय का कुछ भाग निवेश की तरफ भी उन्मुख होता है। इस मामले में फिर निवेश और बचत अलग-अलग हो जाते हैं। कथन तीन भी गलत है, उत्तर हमारा मिल गया, एक और तीन गलत हैं, विकल्प बी हमारा उत्तर मिल गया। चार पे हम देख लेते हैं, निवेश का तात्पर्य किसी विशेष प्रकार की वस्तुओं जैसे कि पूंजीगत वस्तुओं पर किया जाने वाला व्यय होता है, इसको हम समझा ही चुके हैं। तो एक और चार सही हैं, दो और तीन गलत हैं, माफ कीजिएगा, एक और तीन गलत हैं, दो और चार सही हैं। विकल्प बी हमारा सर्वश्रेष्ठ उत्तर बनता है प्रश्न संख्या 22 के केस में।